एक आर्टिस का मर्डर हो जाता है इस मर्डर की इन्वेस्टिकेशन में डिरेक्टिव की एक्स गर्ड्रेंड भी इन्वार्वड है तो सब चीज़े कॉम्लिकेटेड हो जाती है अलग-अलग सिक्रेट्स यह बाहर निकलने लग जाते हैं आज की हमारी मुवी चेट यह बहु स्टार्ट करते हैं मुवी स्टार्ट होती है और हमें आर्टिस का घर दिखाया जाता है हमें उसकी चीखे सुनाई देती है कि पर इस ऐसा मत करो इसके बाद हम डिरेक्ली एक डांस बॉल देखते हैं यहाँ पर हमारे मेन गारीटर रीना और मैट जो हस्बंड वाइफ है य दोनों कुछ ना कुछ काम से भीजी है इसी पार्टे में हमारा और एक मैन क्यारेटर जिसका नाम डेविड इसको भी हम देख सकते हैं दांस करते कर्ते डेविड मैट से एकस्क्यूज लेकर टीना के साथ डांस करता है वो ट्रिना को कहता है मुझे इनवाइट करने के डेविड और मैट ये दोनों अच्छे फ्रेंड्स है ट्रीना कहती है तुम्हें इन्वाइट करने का प्लान मैट का था डेविड उससे कहता है क्या आज कल सब कुछ मैट का ही आइडिया होता है बैदो हुए तुम बहुत ही ब्यूटिफुल लग रही हो इन्वे इंटरप्ट करकर फिर से मैट ट्रीना के साथ डांस करने लगता है डेविड एक डिरिक्टिव है उसे अपने ओफिस से कॉल आता है उसे अजर्ण नहीं जाना पड़ेगा पार्टी से जाते वक्त मैट ने उससे नोटिस किया और पूछा क्या हुआ मुझसे क्या कुछ गल्थी हो गई डेविड ने कहा कि ऐसा कुछ भी नहीं है एक आर्टीस की डेथ हो चुकी है इसका नाम डेविड मैट को बताता है मैट उसे पसनली जानता था उसे बहुत पूरा लगता है ट्रीना को भी शौक लगा है वह गई थी है कि आज सुबा ही मैं उसे मिलकर आई थी डेविड जब क्राइन सिन पर पहुँचता है तो बहुत ही बूटली मर्डर किया गया है एक हैचेट से उसे मारा गया था आर्टीस को लटका दिया गया है और उसके फेस वर मास्क भी था डेविड को बताया जाता है कि मैट को ही डेड बॉड़ी मिली थी वो एक मूवी देखने के लिए गई हुई थी जब वो वापस आई तो उसने डारेक्ली डेड बॉड़ी ही देखी इस मर्डर सेंस है और फॉरेंसी एक्सपर्ट आकर सब सैंपल वेगरा लेकर जाते है डेविड जब आर्टीस का रूम देखता है तब वहाँ छोटे-छोटे बॉक्सेस पड़े हुए है इसमें हैर से एक बॉक्स पर अजीब सा निशान है जिसका मतलब उसे नहीं पता सब चीज़े वो बारी किसे देख रहा था तो उसे एक इरिंग मिली ये इरिंग उसने पहले कभी देखी है सब एविडेंस लिये जा रहे थे तो अपनी फ्रेंड को कहता है कि इसे ऐस एविडेंस तुम मत रखना इसे अपने पास से तुम रखो अब यहाँ से जाते हो डेविड से कुछ पुलिस बात करते हैं तुमारे लिए तो ये केस बहुत ही अच्छा हो गया एक्चुल में डेविड को इक डिस्टिक अटर्नी बनना है इसलिए उसे अच्छे वोट्स चाहिए अगर उसने सही से इस केस को इन्वेस्टेट किया तो इसकी डिये बनने की चांसे बहुत ही अच्छे है अब नेक सिन में देखते हैं कि डेविड एक चैना टाउन के अंडरग्राउंड कैम्लिंग के जगा पर आया हुआ है उसे जो स्मॉल बॉक्सेस मिले थे स्मॉल बॉक्सेस के उपर जो साइन मना था इस साइन के बारे में वहाँ पूछता है एक आदमी इस साइन के बारे में जानता है उस पर जेड ये नाम लिखा हुआ है डेविड उस चैनीज आदमी से पूछता है क्या तुमने इसे इंग्रेव किया था वो कहता है कि नहीं इसे बनवाया गया था पर इसे उसने sell किया था वो कहता है कि एक बहुत ही बड़ा अमिर आदमी था उसने एक beautiful woman के लिए buy किया था अब Nixon में डेविट और Matt को हम एक साथ church में देख सकते हैं जैसे कि हमें पता है यह एक अच्छे friends है मैं डेविट से कहता है यह जो केस है यह तुम्हारे करियर के लिए बहुत बड़ा केस है जो तुम हमेशा से चाहते थे यह दोनों एक दूसरे से ट्रीना को लेकर भी मज़ा करते रहते हैं इसके बाद नेकसिन में पुलिस टेशन में सब कुछ डिसकेशन हो रही है कि सब हम देख सकते हैं यहाँ पुलिस को पता चला है कि आर्टिस को मनी प्रॉलम थे यह उसके घर के सेव से एक कैमेरा रोल भी मिला था इस फोटो में डेविड देखता है गवर्नर एक लड़की के साथ इंटिमेट हो रहा है गवर्नर बहुत ही पावरफुल है तो पुलिस इसमें ज़ादा इन्वेस्टेशन नहीं करना चाहती पर डेविड मानता नहीं यह लड़की कौन है इसका पता अब वो निकालने वाले हैं डेविड खोज जाकर गवर्नर से बात करेगा अब नेक सिन में हम देखते हैं कि मैट और डेविड गेम खेल रहे हैं मैट यहां डेविड को एक ओफर देता है वो कहता है अगर तुम मेरे साथ आकर काम करोगे तो यह पावर और पैसा यह दोनों चीसे मिलेगी डेविड टीए बना जाता है पर मैट ने अभी-भी जो ओफर दी है यह उससे भी अच्छी है डेविड को जो भी सब चाहिए वो अभी क्या भी मिल सकता है पर वो इसके लिए मना कर देता है इसके बाद हम देखते हैं कि डेविड गवर्नर से मिलने के लिए आया हुआ है वो जब सब फोटो गवर्नर को दिखाता है तो गवर्नर उस पर बहुत चीर जाते है वो कहते है अगर इस case में मेरा थोड़ा भी नाम आया तो पुरा career में तुम्हारा तबाह कर दूँगा तुमने कभी भी imagine में नहीं किया होगा ऐसा तुम्हारा हाल होगा डेविड भी इस चीज़ के लिए मान जाता है गवर्नर का नाम इस case में कभी भी नहीं आएगा डेविड गवर्नर से पुछता है क्या आपको कोई blackmail कर रहा था गवर्नर कहते है मुझे कोई भी blackmail नहीं कर सकता वो बहुत ही dangerous है ट्रिना एक author है अपनी book का promotion करने के लिए अलग city में वो आई हुई थी वो मैट से दूर है तो रात में उसे call करती है और कहती है मैं तुम्हें बहुत ही means कर रही थी मैट इस message को सुनता है और वो किसी और के साथ intimate हो रहा है यह हम देख सकते है डेविड गवर्नर से मिलने के लिए गया था तो उसके boss उसपर बहुत ही नाराज है वो उसे इस case से हटा देना चाहते है पर डेविड कहता है अगर आपने ऐसा किया तो सारे photos पब्लीक में चले जाएंगे तब बहुत ही बड़ा trouble हो जाएगा उपने boss को भी धमका कर वहाँ से चला जाता है investigation करते करते पुलीज को एक घर का पता मिला है यहाँ पर जाकर सब चीज़े वो देखते है तो यहाँ अलग-अलग sex toys पड़े हुए है एक room में उपर hidden camera भी लगाया हुआ था इसे घर के neighbor में एक बुड़ा आत्मी रहता था उसके पास एक scope था जो से हमेशा इस घर पर नजर रखा करता था डेविड फिर उसके पास भोशता है governor के साथ जो लड़की थी उसी लड़की की image वो इस आदमी को दिखाता है और यह आदमी इससे पहचान जाता है कहता है यहाँ आया करती थी अब इस लड़की को ढूणना बहुत ही important हो चुका है इसके सब records विकरा निकाले जाते है और अभी currently चाइना डाउन में एक beauty parlor में हो काम कर रही है पेशले दो सालों में अलग-अलग trouble की वज़े से उसने बहुत सारे jobs छोड़े हुए है जब वो उसे मिलने के लिए उसके पास पहुचते है तो वहाँ से वो भागने के कोशिश करती है वो रन करती हुए बहुत दूर तक जाती है पर डेविड फाइनली उसे पकड़ी लेता है जब वो उस लड़की को चेस कर रहा था तो उसके face पर बहुत सारी injury हो गए इस लड़की का नाम Patrice है Patrice कहती है मुझे मेरे lawyer को call करना है तुम लोगों ने मेरे साथ जो भी क्या है यह सब मुझे उससे बता रहा है डेविड उससे बात करता है कहता है तुम्हें अगर lawyer से बात करने है तुम कर सकती हो पर हमें पता है तुम governor के साथ हुआ करती थी तुम्हारे उसके साथ intimate होते हुए photos है governor powerful आदमी है अगर तुमने lawyer को सब कुछ सच बताया तो phone card देगा तुम्हारी case वो कभी भी नहीं लेने वाला अब Patrice के पास cooperate करने के आलवा कोई भी choice नहीं है सब कुछ फिर वो बताने लग जाती है Patrice आर्टिस के साथ भी involved थी वो कहती कि मैं एक party में उससे मिली थी वो फिर उसे उसके secret house में लेकर गया बाद में उसके साथ काम करने लग गई थी आर्टिस ने उसे governor से मिलवाय था और वो उसे उसी घर में लेकर गई इसके लिए उसे बहुत ही अच्छे पैसे मिले थे पर उसे नहीं पता था कि उसकी recording हो रही है Patrice कहती कि उस house पर मैं जिन भी लोगों से मिली वो हमेशा जेड का नाम लेते थे जेड जिस तरह से उनके साथ intimate होती थी इसके प्यार में सब लोग थे अभी जेड कौन है एक मिस्टरी बन चुकी है यसे नहीं कतम होता है नेक सिनम हम देखते है डिविड जब घह जा रहा था तो अचानक से उसके गाड़ी की ब्रेक फेल हो गए गाड़ी को कंट्रोल करते करते उसका एक माइनर एक्सिडंट भी हो गया हॉस्पिटल में उसे पुलिस मिलने के लिए आये उन्होंने का तुम्हारे गाड़ी का ब्रेक जान पुछ कर फेल किया गया था इसके बाद हम देखते है आर्टिस के घर में पुलिस को कुछ फिंगरप्रिंट्स मिले थे उन्होंने इस फिंगरप्रिंट्स को अपने डेटावेस से मैच किया तो एक लड़की की फाइल्स उन्हों मिली है डेविड जब इस लड़की की फोटो देखता है तो ये ट्रिना ही है वो confused हो जाता है कि ये हुआ क्या इसके बाद जो बुढ़ा आत्मी अपने टेलिस्कोप से सब दिखता रहता था उसके पास डेविड पोच्चता है जब वो उसे ट्रिना की फोटो दिखाता है तो एक आत्मी उससे पहचान जाता है कहता है इसको तो मैंने बहुत बार इस हाउस में देखा हुआ है इस confirmation के बाद डेविड डेरिकली फिर मैट के पास पहुचा डेविड कहता है कि मुझे ट्रिना से बात करनी है मर्डर वेपन पर ट्रिना के फिंगर प्रिंट से है मैट उसे समझाता है कि डेरिना ऐसा कुछ भी नहीं कर सकती है उसने खुद कहा था कि जिस दिन मर्डर हुआ था तो आर्टिस से वह मिलने के लिए कई हुई थी शायद उसने वहाँ हैचेट भी देखा इसमें कोई भी बड़ी बात नहीं है कल लंच पर आना और एज़ फ्रेंड तुम सब क्वेश्चन उससे पूछ सकते हो डेविर भी इसके लिए मान जाता है नेक्स डे फिर डेविर लंच पर आकर टीना से क्वेश्चन पुछता है वो पुछता है कि आर्टिस के साथ तुम्हारे रिलेशनशिप कैसी थी वो गहती कि हम दोनों एक ही कमपणी के लिए काम करते है उनकी रिलेशनशिप यह बहुत ही फॉर्मल थी डेविर पुछता है क्या तुम कभी उससे अकेले में मिली हो तो गही थी कि एक पार जब उसका मर्डर हुआ उसी दिन सुबा में उससे मिलकर आई थी डेविर फिर डारेक्ली बुछता है क्या उसके साथ तुम्हारे कोई फिजिकल रिलेशनशिप थी इस पर वो चीर जाती है के थी है हमारे रिलेशन सिर्फ प्रोफेशनल था उससे फिर पूछा जाता है जिस दिन वो आर्टिस से मिली थी उसके बाद गर आने पर क्या घर में कोई था यानि क्यों गर पे थी या कोई बता सके ऐसा कोई भी नहीं था उस दिन आफ्टरनून से लेकर रात तक उसे किसी ने भी नहीं देखा यह बहुत ही सस्पिच चैस है डेविड जब सबसे बात करता है तो उन्हें भी लगता है कि टीना नहीं मर्डर किया है उसके फिंगर प्रिंट्स मर्डर वेपन पर है और आफ्टरनून के बाद वो किस के साथ थी या मैं नहीं पता नेक सिन में हम देखते है मैट टीना के साथ इंटिमेट होने लगता है यहाँ पर हम देख सकते है टीना इंटिमेट नहीं होना चाहती थी इंटिमेट होते वक्त उसके आख में आसू है पुलिस को आर्टिस के घर में एक टेप मिली थी जिसे जराया गया था इस टेप को रिकवर करते हैं और इसमें कुछ इमेजेस वो देख सकते हैं जब डेविड इस टेप को देखता है तो वहाँ उसे टीना दीख चाती है अब वो टेणा ही है या वो कनफर्म करना चाता है पिट्रिस ने डेविड को कहा था बीच हाउस पर जिस भी आदमी के साथ वो इंटिमेट होती थी वो जेड को ही चाता था जेड ये इस मूवी की मिस्टरियस क्यारेक्टर बन चुकी है डेविड को अब लगता है कि टीना ही जेड है ये कनफर्म करने के लिए पिट्रिस को एक जगा पर बुलाता है वो उसके पास आने के लिए रोड क्रॉस ही कर रहे ही थी तभी एक गाड़ी ने उसे कुचल दिया तो मेक शूर वो गाड़ी फिर से वावपस आए और उसे फिर से कुचल ला डेविड फिर भागते भागते गया और उसने इस गाड़ी का पीछा किया इनकी चेज दूर तक चले फाइनल इस कार ने डेविड को ठोक दिया और इसके बाद वहाँ से चली गई डेविड के कलीक को लगता है कि पेट्रिस को इस सब में उसने ही इन्वाल किया इसी वज़े से उसकी डेथ होके डेविड इस पर बहुत ही चेज जाता है इसके बाद हम देखते है कि डेविड ने अपनी कलीक को एक इरिंग छुपाने के लिए कहा था उसकी कली कहती है अगर मैंने इसे ऐसे evidence lock नहीं किया तो मैं trouble में आ सकती हूँ पर डेविड उसे समझाता है तुम्हें कुछ trouble हो ऐसा मैं कभी भी भी नहीं करूँगा अब जब police फिर से discuss करते है तो Patrice को जिस गाड़ी ने उड़ाया था उसी type के गाड़ी Trina चलाती है इसके parallel में हम देखते है कि डेविड के पास governor के लोग आय हुए है डेविड के पास governor Patrice के साथ intimate हो रहा था इसके photos है इसकी original copies वो चाहते है डेविड अभी इस original को देने के लि relationship थी तो अभी भी Trina इसके लिए मना करती है तो इसके बाद directly उसकी tape लगाते है वो फिर confess कर डालती है वो गहती है artist और मैं एक party में मिले थे मैं बहुत ही drunk हो गई और उसके साथ घर चली गई हम दोनों intimate हो गए थे तो शायद उसी time ये tape ली गई होगी कहती है कि मैं सिर्फ एक बार उसके साथ intimate हुई हूँ मुझे और कुछ भी पता नहीं है टिना के खिलाव जो भी सब सबूत है तो डेविड उसे सब कुछ clear करता है यहाँ पर मैट टिना को defend करता है को कहता है यह सब बगवास है अगर तुम उसे charge करना चाते हो तो अभी क्या भी करो पर इसके बारे में पता नहीं है अलग-अलग hotels में तुम जाते हो कभी-कभी अपने office में भी तुम किसी और के साथ intimate होते हो मुझे इस सब के बारे में पता है मैट केता है क्या उसी वज़े से तुमने इस सब किया यह सिंग यही कतम हो जाता है अब नेक सिन में देखते है जिस और Trina intimate हो रहे है Trina उसे पूछती है मैं किसी और के साथ थी क्या इसी वज़े से तुम्हें मुझे प्यार आ रहा है वो इस वार बहुत इचिर जाता है यहता है कभी भी इस तरह से मुझे पात मत करना इन दोनों की relationship बहुत ही damaged हो चुकी है रात में Trina डेविट से मिलने के ले आती है डेविट को कहती है यह दूसरे लोगों के बारे में मैट को नहीं पता वो डेविट को समझा रही है कि मैंने यह सब murder नहीं किया वो यहाँ पर डेविट के साथ intimate होनी की कोशिश कर रही थी यानि डेविट उसके side में आ जाया पर डेविट उससे दूर हो जाता ह कहता है तुमने एक आदमी का murder किया है डेविट को call आता है उसके boss का भी murder हो चुका है इसके बाद डेविट जब रात में घर आया तो मैट already वहाँ था डेविट के पास आई थी यह मैट को पता है उससे लगता है यह इन दोनों में अफेर हो चुका है यह उससे confront कर रहा था तबी डेविट को ट्रिना का call आया उसके घर में कोई है घर में कोई घुश गया था और ट्रिना को मारने की कोशिश कर रहा था घर की मेड को भी मार दिया गया है डेविट और मैट यह जल्दी से वहाँ पोच्छते है एक्चुली घर में दो लोग है इन दोनों से उलड़ गोवनर के बारे में जिन्वमी लोगों को पता है वो सब अब मर चुके है इसमें सिर्फ ट्रिना जिन्दा है डेविट ऐसीड डारिक्ली गोवनर के पास पहुंचता है उनहीं कहता है के अगर ट्रिना कुछ भी हुआ तो सबकुछ तुमारा करियर बर्बाद कर दूँing go तुमने अब तक जो भी क्या है, ये सब मैं इग्नोर कर दूँगा, सिर्फ ट्रीना सेफ रहनी चाहिए। अब ये पुरा केस क्या था, इसके बारे में मैं आपको बताता हूँ, आर्टिस को गैंबलिंग की आदत थी, और इसी वज़े से वो मनी की प्रावलम में आ चुका था, उसके गवर्नर के साथ और भी बड़े बड़े आदमियों के साथ कनेक्शन्स थे, उन्हें वो लड़किया सप्लाइ करता था, उन लड़कियों के साथ जब वो इंटिमेट होते थे, तो उनकी फोटोस भी निकाल लेता था, इन फोटोस से उन्हें ब्लैकमेल करता और बहुत सारे पैसे ले लेता, इन लड़कियों में पैट्रिस और ट्रीना भी सामिल थे, ट्रीना एक अलग नाम, जेड से ये सब बिजनेस करती थे, उसका हाजबन उस पर चीट कर रहा था, तो उससे बदला लने का ये एक वे था, अभी तक आर्टिस का मर्डर किसने क्या है, या में पता नहीं चला, मुवी का लास सीना था है, और ट्रीना अपने रूम में, जो भी लोग के साथ वो इंटिमेट होई थी, इन सब के फोटोस देख सकता है, ट्रीना की एक एरिंग आयप है, जो आर्टिस के पास डेविड को मिली थी, इस एरिंग का बॉक्स मैट के पास है, इन सब में मैट पहले से ही इनवाल था, उसे ट्रीना के बार में पता चल चुगा था, गुस्से गुस्से में उसने आर्टिस को मार डाला, ये सब racket expose हो सकता है इसलिए सब connected लोग को उसने मार डाला Trina भी सब कुछ अब समच चुकी है Matt उसके पास आकर उसे कहता है कि next time जब हम bed में होंगे तो मुझे तुम जेन से मिलवाना यानि कि Trina अब हमेशा के लिए उसके साथ first चुकी है ये मुवी इसी twist के साथ खत्म हो जाती है ज़र आपको ये वीडियो चलागा तो फ्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा मैं बहुत सारी मुवी लेकर आते रहता हूँ तो फ्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेर इंडिविशन आइकोन दमाने मत भूलेगा हम विरसे में लेंगे और एक नेमोई के साथ तो तेले थैंक्यो और आप अपने आपका ख्याल रखे